हेलो दोस्तों मैं आप सभी को सुवागत करता हूँ अज टड़ी थिरी यूटूब चैनल पर आज के वीडियो में हम आप लोग को जंकारी देंगे अधार कार्ड आपके बैंक खाता से लिंक है कि नहीं है कैसे पता करना है अगर आप यह जानना चाहते हैं तो आप लोग वीडियो को शुरू से लेकर आन तक दिखिएगा इस वीडियो के अंदर आप सभी को कंपिल्ट जंकारी मिलेगा कि आपके अधार कार्ड आपके बैंक खाता से लिंक है कि नहीं है चेक करने के लिए वीडियो को आप लोग शुरू से लेकर आन तक देखिएगा वीडियो आपको पसंद आएगा तो वीडियो को लाइक करके सेयर हो किजिएगा चले मैं वीडियो को शुरू करता हूँ दोस्तों अगर आपका अधार कार्ड आपके बहुत खतास लिंक है की नहीं है चेक करने के लिए अपने मुबाइल में गूगल कोपिंग करने के बाद यकूगल से बाम में आपको टाइप करना है उडिये और फारे वाले जो लिंक है इस लिंक पर आपको क्लिक करने है जब दोस्तो आप क्लिक किजेगा तो यहाँ पर सबसे पहले language का option आएगा तो English वाले option को क्लिक करना है क्लिक करने के बाद आपके सामने इस तरह का page खुल कर open हो जाएगा उसके बाद दोस्तो यहाँ पर एक option मिलेगा अधार service के नीचे वहीफाई एन अधार का ठीक है इस वाले option पर आपको क्लिक करना है क्लिक करने के बाद दोस्तो आपके सामने इस तरह का page खुल जाएगा उसके बाद थोड़ा नीचे आना है यहाँ पर एक option दिखाई देगा बैंक sending status ठीक है इस वाले option पर आपको क्लिक करना है जब आप क्लिक किजिएगा तो आपके सामने इस तरह का page को लेगा उसके बाद यहाँ पर आधार कार्ट के नमबर आपको डाल देना है अधार कार्ट के नमबर डालने के बाद यहाँ पर capture का option है तो जिस तरह capture लिखा है उसी तरह आप capture को box में fill up करना है जैसे की capital लेटा रहेगा तो capital is small रहेगा तो small उसके बाद login with OTP का option है इस वाले option पर क्लिक कर देना है उसके बाद आपके mobile number पर OTP जाएगा जो आपके अधार कार्ट से लिंक है तो यहाँ पर दोस्तों OTP डाल देना है OTP डालने के बाद यहाँ login का option दिखाई देगा इस पर क्लिक कर देना है क्लिक करने के बाद दोस्तों आपके सामने इस तरह का page खुल जाएगा उसके बाद फीट से यहाँ पर bank sending status का option दिखाई देगा इस वाले option पर क्लिक करने के बाद यहाँ पर आपको status दिख जाएगा अब दोस्तों यहाँ पर आपका अधार number यहाँ पर bank का नाम bank sending status यहाँ पर सो करेगा active और inactive का अधार card link करवाने के लिए bank account से आवेदन कब दिए यहाँ पर date सो करेगा ठीके दोस्तों तो इस तरह से आप चेक कर सकते हो कि आपका अधार card आपके bank खता से link है की नहीं जयंकारी सही मिली होगी तो इस वीडियो को लाइक करके share जोड कीजिएगा चले में वीडियो को समाप करता हूँ जय हिंद जय भारत